तो रवि जी का बहुत बहुत शुक्रिया अ, मेरे परम मित्र और हम लोगों ने बहुत सारा समय बिताया है साथ में और वो कॉलेज की पहली बस जाने वाली और कविताएँ, प्रतियोगिताएँ, तो काफ़ी सारी यादें हैं, वहाँ से शुरू करूँगा। वैसे तो मैं आप लोगों को सीरियस नहीं करूँगा, आप लोगों के लिए कुछ सुनाऊँगा। मैं किस लिए आया हूँ पहले वो बता देता हूँ। तरन्नुम में कुछ सुनाता हूँ कि सारे बंधन मिटाने आया हूँ, सारे बंधन मिटाने आया हूँ, इश्क सबको पढ़ाने आया हूँ, इश्क सबको पढ़ाने आया हूँ, खुद को कैसे भला बचाओगे, खुद को कैसे भला बचाओगे, तुमको तुमसे चुराने आया हूँ, तुमको तुमसे चुराने आया हूँ। तो आप सभी उस उम्र में हैं जब पहली बार प्यार होता है, और जब पहली बार प्यार होता है तो वो क्या सिचुएशन बनती है, कैसा महसूस होता है, इन पंक्तियों में आपको बताता हूँ। देखता बस तुम्हें देखता रह गया, देखता बस तुम्हें देखता रह गया, दिल बेचारा यूं ही सोचता रह गया, दिल बेचारा यूं ही सोचता रह गया, सांस बढ़ने लगी वक्त थम सा गया, फूल शर्मा गए चांद भी छिप गया, फूल शर्मा गए चांद भी छिप गया, जब से आंखों के कातिल इशारे हुए, जब से का आंखों के कातिल इशारे हुए, हम तुम्हारे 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 हुए, हम तुम्हारे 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 हुए। सारी मजबूरियाँ ताक पर टांग दो, अब तो सारे ज़माने की हद लांघ दो। हर कसम तोड़ दो, हर रस्म छोड़ दो, साथ मेरे रहो हर भरम तोड़ दो। साथ मेरे रहो हर भरम तोड़ दो। जब से तुम मिल गए गम किनारे हुए, हम तुम्हारे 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 हुए, हम तुम्हारे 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 हुए। तो ये एक तरन्नुम में आपको सुनाई कुछ पंक्तियाँ। इसके बाद एक तहत में मैं आपको शेर सुना देता हूँ। मतला है कि <clears throat> चले गए हो तुम, चले गए हो तुम, दिल में तेरा अरमान अभी बाकी है। चले गए हो तुम, दिल में तेरा अरमान अभी बाकी है। वो जो बना रहे थे साथ में मिलकर, वो अधूरा मकान अभी बाकी है। और बिल्कुल बिल्कुल, चले गए हो तुम, दिल में तेरा अरमान अभी बाकी है। वो जो बना रहे थे साथ में मिलकर, अधूरा वो मकान अभी बाकी है। और चले हो यूँ कहाँ महफिल से उठकर, चले हो यूँ कहाँ महफिल से उठकर, दिले गम मैखाने में जाम अभी बाकी है। और मिटा तो दिए कत्ले सबूत बड़ी सफाई से, मिटा तो दिए कत्ले सबूत बड़ी सफाई से, तेरे आस्तीन पर मेरे खून के निशान अभी बाकी हैं। और पढ़ा था तुम्हें जो रातों में करवट बदलते, पढ़ा था तुम्हें जो रातों में करवट बदलते, उस इफ़ाम का इम्तिहान अभी बाकी है। और शेर है कि मैं भूखे बच्चे की रोटी तो नहीं छीन सकता, मैं भूखे बच्चे की रोटी तो नहीं छीन सकता, मेरे अंदर ईमान कहीं बाकी है। और जो भी हूँ आज अपने पिता की वजह से हूँ, तो उनके लिए ये शेर कि जब भी पढ़ा है पिता के पैरों के छालों को, जब भी पढ़ा है पिता के पैरों के छालों को, मैंने ये जाना मेरे अंदर ज्ञान अभी बाकी है।
और ये शेर की सब कुछ पा लिया, सब कुछ पा लिया, फिर भी कहीं ये टीस है। सब कुछ पा लिया फिर भी कहीं ये टीस है, ये जो सर के ऊपर है ना वो आसमान अभी बाकी है। तो ये एक शेर जो मैंने आपको सुनाया, पिता की बात की है तो माँ को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं। माँ शायद पर्दे के पीछे रहती हैं, पिता के लिए तो हम सभी देखते हैं, वो डांटते हैं, प्यार करते हैं, लेकिन माँ पर्दे के पीछे से आपको सपोर्ट करती रहती है। अभी भी आप घर जाएंगे तो प्यार से पूछेंगी कि कुछ खाया बेटे। उनको नहीं चिंता कि आपने क्या सुनाया क्या नहीं सुनाया, लेकिन आपकी चिंता है। मैं जो कुछ हूँ पिता की वजह से तो हूँ ही, पर मेरी माँ का बहुत बड़ा रोल रहा है। तो माँ के लिए कुछ पंक्तियाँ कि बिना माँ की दुआओं के कभी ऐसा नहीं लगता, बिना माँ की दुआओं के कभी ऐसा नहीं लगता, मैं जो भी लग रहा हूँ आज मैं वैसा नहीं लगता। बिना माँ की दुआओं के कभी ऐसा नहीं लगता, मैं जो भी लग रहा हूँ आज मैं वैसा नहीं लगता। ना जाने कैसे मन अपना माँ अक्सर मार लेती है, ना जाने कैसे मन अपना माँ अक्सर मार लेती है, वो अब साड़ी नहीं लेती तो अब अच्छा नहीं लगता। हम सब कभी बीज रहे होंगे, आज बड़े हो चुके हैं, पेड़ बन चुके हैं, सजर कहा जाता है। तो गुमा है सजर को खुद पे कि वो राही का सहारा है, गुमा है सजर को खुद पे कि वो राही का सहारा है, वो मिट्टी माँ है बिना जिसके कोई पौधा नहीं लगता। ना जाने कैसे, ना जाने किस तरह से माँ रोटी बनाती है, ना जाने किस तरह से माँ रोटी बनाती है, इस घर में जो भी रहता है कभी भूखा नहीं रहता। और भरा हो खजाने से, भरा हो खजाने से, हो चाहे लाख सुख सुविधा, भरा हो खजाने से, हो चाहे लाख सुख सुविधा, बिना माँ के ये घर मुझको कहीं से घर नहीं लगता। बिना माँ के ये घर मुझको कहीं से घर नहीं लगता। तो ये कहानी थी एक छोटी सी जो माँ ने मेरे लिए किया, आप सभी के लिए किया। तो मैं चाहता हूँ कि एक बार ज़ोरदार तालियां अपनी माँ के लिए। Thank you.